हरनाज संधू ने 2021 की मिस यूनिवर्स बनकर भारत का नाम रोशन किया है। मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता के दौरान हरनाज संधू से जो सवाल किए गए, उनका उन्होंने बेहतरीन जवाब दिया, जिसकी वजह से वह भारत के लिए तीसरी बार इस खिताब को ला पाईं। जूरी मेंबर रीना ने हरनाज से सवाल किया था। आज हम उस सवाल को हिंदी में ट्रांसलेट करेंगे, क्योंकि यह सवाल अंग्रेजी में पूछा गया था और हमारा channel English vocab and more में आपको यही सिखाया जाएगा कि इंग्लिश से हिंदी में ट्रांसलेट करना और English vocab. तो चलिए रीना के उस सवाल को हम हिंदी में ट्रांसलेट करते हैं। रीना ने कहा था, many people think climate change is a hoax. Hoax का अर्थ है धोखा। मैनी पीपल थिंक, बहुत लोग सोचते हैं, क्लाइमेट चेंज जलवायु परिवर्तन is a hoax एक धोखा है। What would you do to convince them otherwise? तुम उनको किस तरह से समझाओगी? कन्विंस का अर्थ है समझाना। इस पर हरनाज ने उत्तर दिया था, honestly my hearts break to see nature going lots of problem. ईमानदारी से कहूँ तो मेरा दिल टूट जाता है, हार्ट ब्रेक्स टूट जाता है, टू सी नेचर प्रकृति को देखकर, गोइंग लॉट्स ऑफ प्रॉब्लम जो बहुत तकलीफ में जा रही है। And it is all due to irresponsible behaviour और यह सब गैर जिम्मेदार व्यवहार के कारण है। आई टोटली फील मुझे पूरी तरह से लगता है that this is the time कि यह सही समय है to take action talk less बिना बात के कार्यवाही करने का। मुझे पूरी तरह से लगता है कि यह समय बिना बात किए कार्यवाही करने का है। Because our each action क्योंकि हमारा प्रत्येक एक्शन could either किल या तो मार सकता है और सेव या बचा सकता है नेचर प्रकृति को। Prevent and protect is better than repent and repair.
प्रिवेंट का अर्थ होता है रोकना और प्रोटेक्ट का अर्थ होता है रक्षा करना। तो प्रिवेंट एंड प्रोटेक्ट, रोकना, रोकें और रक्षा करें उचित है। देन बजाय रिपेंट, रिपेंट का अर्थ है पश्चाताप करना, एंड रिपेयर, पश्चाताप करके फिर उसमें सुधार करने से बेहतर है कि रोकें और रक्षा करें। And this what I am trying to convince them, और यही मैं आज आप समझाने की कोशिश कर रही हूँ। तो इस वीडियो में हमने कई ऐसे नए vocab सीखी, जैसे क्लाइमेट चेंज, क्लाइमेट चेंज जलवायु परिवर्तन, हॉक्स, हॉक्स का अर्थ है धोखा, कन्विंस, कन्विंस का अर्थ है समझाना, इररेस्पॉन्सिबल, इररेस्पॉन्सिबल का अर्थ है गैर जिम्मेदार, प्रिवेंट एंड प्रोटेक्ट, प्रिवेंट रोकना, प्रोटेक्ट रक्षा करना, रिपेंट, रिपेंट का अर्थ है पश्चाताप करना, रिपेयर का अर्थ है सुधारना। एक बार हम हरनाज़ संधू के द्वारा बोले गए पूरे सेंटेंस को बोलते हैं। Honestly, my heart breaks to see how nature going lots of problem and it is all due to irresponsible behavior. I totally feel that this is the time to take action, talk less, because our each action could either kill or save nature. Prevent and protect is better than repent and repair. And I am trying to convince today, and this what is what I am trying to convince today. Thank you. मुझे उम्मीद है आपको यह वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। तो प्लीज़ अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि जिससे मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाए।